नमस्तार मैं हूनितीश पांडे और आप देख रहे हैं अमरुजाला का डिजिटल पेज आज हम पूर्वांचल की एक ऐसी ख़बर पे बात करेंगे जिसका वीडियो वाइरल हो रहा है और लोगों के बीच चर्चा का विशय बना हुआ है आजमगड से ये खबर है और आजमगड के जियनपुर्शेत्र में रामलीला के दोरान रासलीला की तस्वीर सामने है अश्लील दान्स हुआ और वहां मौजूद लोगों ने इसका वीडियो बनाया वहां पर सुरक्षा बेवस्था भी पुपता की गई थी लेकिन जब ये व जरूरी थी जिस तरह से अश्लील दान्स के तौर पर ये तस्वीरे ये वीडियो सामने आया आखिर उसके पीछे क्या वज़ा है क्या महस इस आयोजन को एक अलग रूप प्रदान करना वहां पर भीड कठा करना या फिर इस आयोजन को एक अश्लीलता की और ले जाना ये इसका उतेश्य है हलकि जब पुलिस इस मामले को अपनी जानकारी में लेती है और इस पर संग्यान लेती है तो अब इस पर चांच की जा रही है इस पर सब तथ्यों को यानि एक एक तथ्यों को पूरी तरह से जुटाया जा रहा है इस तरह के वीडियो कही न कहीं समाज में एक अलग संदेश देते हैं और जो लोग है वो इस तरह के वीडियो को जब देख रहे हैं तो ये चर्चा करते हुए नज़र आ रहा है कि आखिर जब धार्मी कायोजन होते हैं तो इस तरह की तस्वीरे सामने क्यों आती है आखिर जब राम लीला का मंच वहां पर भगवान श्री राम के अभिनय को पात्रों द्वारा कहीं न कहीं जो जनता है वहां तक पहुचाने का साधन बलता है आखे वहां पर इस तरह की अश्लीलिता को परोशनी का कारण क्या है यह सब चर्चा का विशय है जियनपूर थाना छेट से राम लीला के मंच पर बार बालाओं के दोरा ठुमका लगाया जा रहा है जिसका वीडियो सोचल मीडिया पर वारल हो उसमें आपके दोरा क्या करवाई की जा रही है देखे दिनांग 10 अक्टूबर 2024 को थाना जियनपूर में कस्वा के अंतरगत और पुलिस इस पूरे मामले पर अब अपने जाज शुरू कर चुकी है और देखना यह होगा कि पुलिस की जाज के बाद जो तस्वीर है वो किस तौर पर सामने आती है किस रूप में सामने आती है आप जोड़े रहिए अमार उजाला के डिजिटल पेज के सा अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर यह वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें